वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आप सभी का स्वागत है Online Exam Prepration पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों, उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के अंतर्गत आज देखेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख पक्षी विहार। उत्तर प्रदेश में जितने भी पक्षी विहार हैं एक एक करके सबको कवर करेंगे, उनसे संबंधित जिला देखेंगे और स्थापना वर्ष देखेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के अंतर्गत, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखें, वीडियो के अंत तक बने रहें। आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दिया गया है चंद्रशेखर आज़ाद नवाबगंज पक्षी विहार, जिसको कहते हैं, और ये राज्य का पहला पक्षी विहार है। कहाँ पर है? ये उन्नाव में स्थित है और उन्नीस सौ चौरासी, नाइनटीन एटी फोर में इसकी स्थापना की गई। इसके बाद अगला पक्षी विहार है लाख बहोसी पक्षी विहार, राज्य का सबसे बड़ा पक्षी विहार है लाख बहोसी पक्षी विहार। है कहाँ पर? कन्नौज में है और 1988 में इसकी स्थापना की गई। 1988 में ये आया, इसकी स्थापित, जो इसको स्थापित है वो 1988 में किया गया। ठीक है, तो ये राज्य का सबसे बड़ा पक्षी विहार है और राज्य का पहला पक्षी विहार कौन सा है? नवाबगंज पक्षी विहार, या फिर इसको ही चंद्रशेखर आज़ाद पक्षी विहार भी कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक? इसके बाद अगला दिया गया है सैंडी पक्षी विहार और ये हरदोई में है, 1990 में स्थापित किया गया। इसके अलावा 1990 में ये सारे भी आए यहाँ से यहाँ तक, और ये कौन-कौन से हैं? सैंडी पक्षी विहार हरदोई, बखीरा पक्षी विहार संत कबीर नगर, ओखला पक्षी विहार गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर, समान पक्षी विहार मैनपुरी। ये सब कब आए? 1990 में आए। इसके अलावा पटना पक्षी विहार जो राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार है, एटा में है ये, और ये भी 1990 में स्थापित किया गया। तो यहाँ तक हमने तीनों चीज़ें देख ली। राज्य का सबसे पहला पक्षी विहार कौन सा है? चंद्रशेखर आज़ाद नवाबगंज। राज्य का सबसे बड़ा पक्षी विहार कौन सा है? लाख बाहोसी पक्षी विहार कहाँ पर है? कन्नौज में है, 1988 में स्थापित किया गया। और राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार कौन सा है? पटना पक्षी विहार है, एटा जिले में ये स्थापित किया गया और 1990 में स्थापित किया गया। ठीक है, तो ये तीनों डेट याद रखनी है, 1984, 1988 और 1990। क्लियर है यहाँ तक? इसके बाद अगला देखते हैं, अगला दिया गया है सुरहाताल पक्षी विहार। सुरहाताल पक्षी विहार जयप्रकाश नारायण के नाम से है और ये बलिया जिले में है, 1991 में स्थापित किया गया। 1991 में ही आगरा में सूर सरोवर पक्षी विहार स्थापित किया गया। सुर सरोवर भी मिलता है, सर सरोवर भी मिलता है, सूर सरोवर भी मिलता है। ठीक है, तो ये कहाँ पर है? ये आगरा में है, 1991 में स्थापित किया गया। इसके बाद अगला है भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार और ये बैती कुंडा प्रतापगढ़ में है, 2003 में स्थापित किया गया और लेटेस्ट है।
इसके अलावा पार्वती अर्गा पक्षी विहार, ये गोंडा जिले में है और 1990 में स्थापित किया गया। तो सबसे ज़्यादा 1990 में पक्षी विहार स्थापित किए गए कई सारे, हरदोई में, संत कबीर नगर में, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर में, मैनपुरी, महोबा, एटा वाला भी 1990 में ही आया और पार्वती अर्गा जो कि गोंडा जिले में है ये भी 1990 में ही आया। तो ये उत्तर प्रदेश राज्य के प्रमुख पक्षी विहार थे जिनको हमने देखा। पहला याद रखना है, सबसे बड़ा याद रखना है, सबसे छोटा याद रखना है। यहाँ से प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक हमने यहाँ पर कवर किया। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप सभी Online Exam Prepration के साथ जुड़े रहें। Thank you so much.